हे गाइस, जय हिंद। मैं हूं संजय विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं agri Mantra, changing the way of thinking. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिग एग्रीकल्चर जॉब्स के बारे में, जो कि RLBCAU Jhansi यानी कि Rani Lakshmibai central agriculture university Jhansi में अलग अलग पोस्ट यहाँ पर आई हुई हैं। तो सारा कुछ डिटेल हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी क्या है, उनके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, एज लिमिट क्या है, सैलरी क्या रहने वाली है और आवेदन करने की लास्ट डेट क्या है, सारा कुछ डिटेल जानेंगे। आपको इस वीडियो के साथ आखिरी तक जुड़े रहना है और जल्दी से इस वीडियो को लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक ये इन्फॉर्मेशन शेयर हो सके। जैसे कि आप सभी को पता है कि AGRI MANTRA ने हाल ही में अपना दूसरा चैनल AGRI MANTRA 2.0 के नाम से रिलीज़ किया है, जिस पर हम एग्रीकल्चर जॉब्स और एग्रीकल्चर अपडेट समय समय पर लाते हैं। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया है किया है तो नीचे दी गई लिंक पर जाकर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे बात करें, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है Rani Lakshmibai central agriculture university जो कि झांसी पर है और यहाँ पर जो है रिक्रूटमेंट आया है अलग अलग पोजीशन के लिए, तो जिसको हम डिटेल में यहाँ पर जानने वाले हैं। पहला जो पोस्ट है वो है कॉम्प्ट्रोलर। इसके लिए जो पे स्केल है वो है लेवल 14 इन सेवेंथ CPC पे मैट्रिक्स में, यानी कि सैंतीस हज़ार चार सौ से सड़सठ हज़ार रुपये प्लस AGP दस हज़ार रुपये प्लस अलाउंस यहाँ पर सैलरी रहने वाली है। इसके लिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगा गया है, educational qualification master degree with at least 55% marks और यहाँ पर 15 ईयर का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है और सारी डिटेल यहाँ पर दे रखी है। मैक्सिमम एज लिमिट है यहाँ पर 57 ईयर, जिसको आप यहाँ पर वीडियो को पॉज करके और सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। सेकंड जो पोस्ट है वो है डीन फिशरीज साइंस के लिए। सैलरी वही सेम सैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर सड़सठ हज़ार प्लस दस हज़ार प्लस अलाउंस। और यहाँ पर जो है डॉक्टरेट डिग्री यानी पीएचडी की डिग्री यहाँ पर होनी चाहिए और 15 ईयर मिनिमम यहाँ पर एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। और सारी डिटेल भी यहाँ पर है जिसको आप देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। आगे बात करेंगे थर्ड का, dean veterinary and animal science के लिए यहाँ पर पोस्ट आई है, डीन की पोस्ट आई है और यहाँ पर सैलरी सेम है एज पर प्रीवियस पोस्ट। और यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगा गया है बीबीएससी या फिर एनिमल हस्बेंड्री, 55% मार्क्स यहाँ पर हों। और सारी डिटेल यहाँ पर है जिसको आप देख सकते हैं, 15 ईयर का एक्सपीरियंस और यहाँ पर 57 ईयर से कम यहाँ पर एज लिमिट होना चाहिए। आगे अगर हम आगे की पोस्ट की बात करेंगे तो यहाँ पर है सेक्रेटरी टू वाइस चांसलर, ये पोस्ट है और ये है level 11 in 7 CPC pay matrix. Qualification क्या मांगा गया है यहाँ पर कि क्वालिफिकेशन होना चाहिए यहाँ पर बैचलर डिग्री होनी चाहिए, यानी कि यहाँ पर बीएससी एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट भी आवेदन कर सकते हैं। और सैलरी यहाँ पर है पंद्रह हज़ार छः सौ से लेके उनचालीस हज़ार सौ रुपये प्लस ग्रेड पे है यहाँ पर चौवन सौ। और यहाँ पर और सारी डिटेल है जिसको आप देख सकते हैं। फिर है असिस्टेंट इंजीनियर जो कि सिविल की पोस्ट है, यहाँ पर भी बैचलर डिग्री मांगी गई है इंजीनियरिंग में, सिविल में। और सारी डिटेल है जिसको आप यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके।
आगे अगर बात करें असिस्टेंट रजिस्ट्रार लीगल, ये है आपका, इसमें भी डिग्री बैचलर डिग्री मांगी गई है लॉ की और 55% यहाँ पर परसेंटेज होना चाहिए। एज लिमिट है 14 और कुछ एक्सपीरियंस भी यहाँ पर मांगा है, तो देख सकते हैं आप यहाँ पर। फिर आगे है जूनियर अकाउंट ऑफिसर, ये भी लेवल 8 इन सेवेंथ CPC यहाँ पर पे स्केल रहने वाला है। असेंशियल क्वालिफिकेशन में बैचलर डिग्री होनी चाहिए और 35 ईयर यहाँ पर एज लिमिट रखी गई है। आगे की पोस्ट है जिसका नाम है प्राइवेट सेक्रेटरी के नाम से ये पोस्ट है। यहाँ पर भी बैचलर डिग्री ही मांगी गई है और यहाँ पर ये कुछ डिटेल है जिसको आप यहाँ पर वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। एज लिमिट है यहाँ पर 40 साल। और आगे की पोस्ट की बात करें तो ये है पर्सनल असिस्टेंट नाम से ये पोस्ट है और यहाँ पर ये पे स्केल रहने वाला है 6 एज पर सेवेंथ CPC पे मैट्रिक। और यहाँ पर अगर एसेंशियल क्वालिफिकेशन की यहाँ पे हम बात करेंगे तो यहाँ पर भी बी मतलब बैचलर डिग्री मांगी गई है, ग्रेजुएट यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पर इन दोनों पोस्ट के लिए बीएससी एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट, बीएससी हॉर्टिकल्चर वाले भी इन पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। और एज लिमिट 35 ईयर यहाँ पर थी। आगे बात करें अपर डिवीज़न क्लर्क के नाम से ये पोस्ट है, इसमें भी बैचलर डिग्री मांगी गई है और नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर एप्लीकेशन की। एज लिमिट 35 और पे स्केल है 4 एज पर सेवन CPC, यहाँ पर पे स्केल रहने वाला है। और आगे अगर हम बात करेंगे तो 11 नंबर की जो पोस्ट है ये है टीचिंग कम रिसर्च एसोसिएट, जो कि एनिमल साइंस में है। सैलरी यहाँ पर चौवन हज़ार रुपये प्लस एच आर ए यहाँ पर है, जो कि फिक्स सैलरी है यहाँ पर। और एज लिमिट यहाँ पर है 40 year for male, 45 year for female candidate. Essential qualification में यहाँ पर यहाँ पर पीएचडी मांगी गई है, यानी कि जो पीएचडी कैंडिडेट हैं वो इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। आगे अगर हम लास्ट डेट की बात करें, जो अभी तक हमने जितनी अलग अलग पोस्ट देखी हैं उनके लिए ये आवेदन करने की जो लास्ट डेट है वो है क्लोजिंग डेट जो है वो 16 अगस्त 2021 है। और यहाँ पर कुछ स्पेशल जो लोकेशन दे रखी हैं, जैसे यहाँ पर हिमाचल प्रदेश, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप और यूनियन टेरिटरीज़ हैं कुछ ईस्टर्न रीजन की, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, ये सिक्किम वगैरह, इनका जो लास्ट डेट है वो थर्टी फर्स्ट अगस्त है, यानी इकतीस अगस्त तक ये आवेदन कर सकते हैं। और सारी डिटेल है यहाँ पर, आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। और यहाँ पे भी कुछ रिलैक्सेशन दिया गया है एज में और एक्सपीरियंस के बारे में यहाँ पर कुछ बताया है, जिसको आप यहाँ पर वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन है और यहाँ पर अगर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो यह W W W dot R L B dot R L B C A U dot A C dot in, यानी कि W W W dot R L B C A U dot A C dot in यहाँ पर इनकी ये ऑफिशियल वेबसाइट है, जिस पर आप विजिट करके इस डिटेल इन्फॉर्मेशन यहाँ से आप देख सकते हैं।
जैसा कि आप सभी को पता है कि AGRI MANTRA ने अपना एप्लीकेशन यानी ऐप लॉन्च किया है जो कि प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। अगर आपने अभी तक इस एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया गया किया है तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक से जाके आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें बहुत सारा free agriculture study material available है, बहुत सारी वीडियोज़ यहाँ पर अवेलेबल हैं जिनको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आसानी से देख सकते हैं। आगे यहाँ पर कुछ डिटेल है, यहाँ पर डिटेल में यहाँ पर इनका ये एप्लीकेशन की फ़ीस की बात करेंगे तो यहाँ पर एक हज़ार रुपये है और S C S T P W D candidate के लिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है। अलग अलग ये जो पोस्ट हैं आप इनके जो क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग, आपके क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग इन पोस्ट में आप आवेदन कर सकते हैं। लास्ट डेट की हमने यहाँ पर बात की है, सोलह अगस्त यहाँ पर लास्ट डेट है। ऑफिशियल वेबसाइट की भी हमने यहाँ पर बात की है, R L B C A U dot A C dot in यहाँ पर इनकी ये ऑफिशियल वेबसाइट है और सारी डिटेल है यहाँ पर जिसको आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगेगी और वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप अभी तक AGRI MANTRA चैनल पर नए थे यानी आपने अभी तक AGRI MANTRA चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक AGRI MANTRA के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को ज्वाइन नहीं किया है तो उसकी भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ जाके आप उन साइट्स को, सोशल मीडिया साइट्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे साथ आखिरी तक बने रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।